वासप यूदूब फैमिली दिस तीड शीलाव्स ग्लॉग वेल्कम बैक टू माई चैनल तो आज जो वीडियो होने वाली हो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाले क्योंकि आज हम रिंग लाइट बनाने वाले जी हां आज हम रिंग लाइट बनाने वाले वो भी ओन्ली 350 तो यह उसमें भी बहुत काम आती है और जाहतर जो भी वीडियो बनाते तो जब तक लाइट नी होगी तो बात नहीं आएगी तो यह बहुत यूसफुल होती है तो यह आज हम बनाएंगे अपने घर में तो अब इसको बनाने के लिए क्या-क्या चीज चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ पहले एसी और फ्रिज के जो काटून्स होते आप उन्हें भी यूज में ले सकते हो एलेडी स्ट्रिप लाइट बारा वॉल्ट अडेप्टर के साथ एक वायर और पिन कटर कट करने के लिए टेप एंड फैवी कॉल चिपकाने के लिए एक सिल्वर टेप एक पैंसिल, कमपास, एक ट्रेसिंग पेपर, एक डबल साइट टेप, एक स्केल मेजर्मेंट के लिए पहले कोरुगेटिड बॉक्स पे ऐसे सरकल ड्रॉ कर लेए अंदर से चार इंच मार्क करके ड्रॉ कर लेए झाल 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 हमने जो कड़ चाहिए कर दो इंच मार्किंग करके स्ट्रेप्स कट कर लें अब इन स्ट्रेप्स पर फैवी कॉल लगा के सरकल के अंदर की तरफ लगा दें जब आप सरकल के अंदर स्ट्रेप्स लगा देंगे तो कुछ ऐसा लगेगा और एसा ही सेम हमें बिलकुल भार की तरफ स्ट्रेप्स लगानी है सरकल के अंदर एंड पिछे टेप लगा दें जिससे स्ट्रेप्स को सपोर्ट मिल जाए उसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट ऐसा आएगा सिल्वर टेप सरकल के बॉर्डर पे लगा दें जिससे लाइट रिफ्लेक्ट हो अब रिंग में होल करके एलेडी स्ट्रेप्स को चिपका दें कर दो स्ट्रेप्स LED लाइट की वायर को पिछे अडेप्टर की वायर से कनेक्ट कर दे अडेप्टर के विचे डबल साइट टेप लगा के रिंग लाइट के पिछे लगा दे रिंग लाइट ट्रेसिंग पेपर पे रखके उसको मार्क कर ले उसे थोड़ा गैब दे के कट कर लें और अब टेप की मदद से उसको लगा दे सो फाइनली रिंग लाइट बना चुके है हालत देख रहो ना मेरी तो अब देखते हैं फिर लाइट अन करके कैसा लग रहा है अभी सारी लाइट ओफ है रूम की तो मैं रिंग लाइट अन करता हूं यो सो देख सकते हो रिजल्ट कितना अच्छा है और मेरे अभी हेर्स तो बहुत बूरी हो रहे हैं तो इसको इग्नोर करना तो मैनत कामियाब हुई और रिंग लाइट बहुत ही सही काम कर रहे है बोले तो उधम देख सकते हो आप आइस के अंदर इच्छी वाज इच्छी वाज इच्छी वाज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो शेयर कर दो एंड सब्स्राइब कर दो कितना उधम लग रहे डूड कर दो